Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आपकी एसएसटी एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूं आप सभी के लिए क्लास 10th बोर्ड स्टूडेंट्स के लिए सामाजिक विज्ञान में अर्थशास्त्र यानी कि Economics का चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था, जिसमें आज हम जानेंगे इस चैप्टर का पहला टॉपिक जिसका नाम है अन्तरदेशीय उत्पादन। तो आज के सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा आज के इस वीडियो को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। cbse बोर्ड के साथ साथ mp board, UP board, bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को भी कंप्लीट कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। जी हाँ, चलिए तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। ऑल राइट, तो आज हम बात करेंगे चैप्टर नंबर 4 की, वैश्वीकरण और भारतीय अर्थव्यवस्था की। ये है आज एक नई शुरुआत नए चैप्टर की। चैप्टर का इंट्रोडक्शन पार्ट हम जान चुके हैं। पहला टॉपिक है अन्तरदेशीय उत्पादन। अन्तरदेशीय उत्पादन इस शब्द का मतलब क्या होता है? यानी कि जब प्रोडक्शन सिर्फ एक देश में ना हो, दूसरे देशों में भी हो, कई सारे देशों के बीच जब प्रोडक्शन होगा और कई सारे देश मिलकर किसी एक चीज़ को बनाएंगे, कि मान लो कि कोई कार बननी है, उसके पार्ट्स कहीं से बन के आ रहे हैं, उसकी मशीनरी कहीं से बन के आ रही है, उसकी टेक्नोलॉजी कहीं की है और कहीं आ, किसी और देश में वो कार असेंबल हो रही हो, ठीक है। तो अन्तरदेशीय उत्पादन का मतलब है एक देश से दूसरे देश में उत्पादन की बात होगी। प्रोडक्शन अक्रॉस कंट्रीज, ठीक है, कंट्रीज के बाहर भी प्रोडक्शन हो रहा है तब। तो अब बात यहां पर आती है बहुराष्ट्रीय कंपनी की। बहुराष्ट्रीय कंपनी को क्या कहा जाता है? M N C, multinational company. M for multi, N for national, C for company. तो एक बहुराष्ट्रीय कंपनी किसे कहा जा सकता है? एक बहुराष्ट्रीय कंपनी वह है जो एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्रण अथवा स्वामित्व रखती है, अपना अधिकार रखती है, ठीक है। बहुराष्ट्रीय कंपनी यानी कि बहुत सारे देशों में स्थित है वो, मल्टीनेशनल बहुत सारे देशों में है, बहुत सारी कंट्री में है, तो एक से अधिक देशों में उत्पादन पर नियंत्रण अथवा स्वामित्व रखती, कई सारे देशों में वो स्थित है कंपनी, हर जगह उसका प्रोडक्शन हो रहा है, उसमें प्रोडक्शन का काम हो रहा है। क्लियर।
तो बहुराष्ट्रीय कंपनियां या मल्टीनेशनल कंपनीज उन प्रदेशों में कार्यालय तथा उत्पादन के लिए कारखाने स्थापित करती हैं। अलग-अलग देशों में अपने ऑफिस बनाएंगी, अपने कारखाने बनाएंगी, अपनी फैक्ट्रीज बनाएंगी। जहां कहां बनाएंगी ये? जहां उन्हें सस्ता श्रम मिलेगा और अन्य संसाधन मिल सकते हैं। कोई भी कंपनी दूसरे देश में जाके काम क्यों कर रही है, इसका मकसद क्या हो सकता है कि उन्होंने पहले रिसर्च करी कि कहाँ पर हम ये चीज़ सस्ते दामों पर बना सकते हैं, जो प्रोडक्ट हमें बनाना है उससे रिलेटेड बाकी का रॉ मटेरियल हमें कहाँ मिलेगा, संसाधन कहाँ मिलेंगे और सस्ते दाम पर हम वो चीज़ बना पाएँ, तो वहीं जाके वो कंपनी जो है अपना ऑफिस डालेगी, अपनी फैक्ट्री डालेगी, अपना कारखाना बनाएगी। क्लियर? जहां उन्हें सस्ता श्रम यानी कि सस्ती कीमत पर मजदूर उपलब्ध हों ताकि मजदूरों को ज़्यादा पैसा ना देना पड़े और अन्य संसाधन मिल सकते हों। ठीक है, तो मल्टीनेशनल कंपनी किसी दूसरे देश में जाके काम क्यों कर रही है? दूसरे देश में गई तभी तो वो मल्टीनेशनल कंपनी बनी, क्योंकि मल्टीनेशनल कंपनी का मतलब क्या होता है कि जो कंपनी एक से ज़्यादा देशों में जाके काम करे, तो दूसरे देशों में जाके क्यों काम कर रही है? ताकि उन्हें संसाधन मिल पाए और सस्ते संसाधन मिल पाए, सस्ता श्रम मिल पाए। क्लियर? यानी कि उनकी लागत कम हो, आसानी से काम हो जाए। ठीक है, तो उत्पादन लागत में कमी करने, जो प्रोडक्शन वो कर रही हैं उसमें लागत में कमी हो, कम पैसा खर्च हो तथा अधिक लाभ कमाने के लिए बहुराष्ट्रीय कंपनियां ऐसा करती हैं। मल्टीनेशनल कंपनी का मोटो क्या होता है, उद्देश्य क्या होता है कि हमें कम लागत में प्रॉफिट ज्यादा कमाना है, लाभ ज्यादा कमाना है। ऑलराइट, अब देखते हैं, हम एक उदाहरण पर विचार करते हैं, एक उदाहरण को हम लेके चलते हैं। ठीक है, एक बहुराष्ट्रीय कंपनी द्वारा उत्पादन के विस्तार की चर्चा करते हैं। देखें यहाँ पर औद्योगिक उपकरण बनाने वाली एक बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनी संयुक्त राज्य अमेरिका के अनुसंधान केंद्र में, क्या कहा गया है? औद्योगिक उपकरण बनाने वाली एक बहुराष्ट्रीय कंपनी उद्योगों के लिए उपकरण बनाती है, मशीनें बनाती है, बहुराष्ट्रीय कंपनी है। ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका के अनुसंधान केंद्र में अपने उत्पादों का डिजाइन तैयार करती है। डिजाइन कहाँ तैयार हो रहे हैं उसके? अमेरिका के अनुसंधान केंद्र में उत्पादों का डिजाइन बन रहा है, उत्पादों की डिजाइन बन रही है। ठीक है, अब उसके पुर्जे कहाँ बन रहे हैं? ठीक है, जो डिजाइन उनने तैयार करी है कि हमें ऐसा ढांचा चाहिए, इस चीज को, इस चीज का ऐसा स्ट्रक्चर होना चाहिए, ऐसी डिजाइन होनी चाहिए, वो बन गई अमेरिका के रिसर्च सेंटर में। ठीक है, अब उस डिजाइन जो बनाई है उनने, मान लो कोई मशीन बनानी है तो उसके पुर्जे कहाँ बना रहे हैं, अलग-अलग पार्ट्स कहाँ बना रहे हैं, पुर्जे जो है चीन में बना रहे हैं ये। ठीक है, फिर उसके बाद क्या करेंगे, फिर इन्हें जहाज में लाद कर मैक्सिको लेके जाएंगे। मैक्सिको और पूर्वी यूरोप ले जाया जाता है।
चीन में पुर्जे बन गए, चीन में पार्ट्स बन गए, उन पार्ट्स को जहाजों में लादा और मैक्सिको और पूर्वी यूरोप लेके गए, जहां उपकरण के पुर्जों को जोड़ा जाता है, यानी कि पार्ट्स को असेंबल किया जाता है। तो पार्ट्स को असेंबल कहाँ किया गया, पुर्जों को असेंबल कहाँ किया गया? मैक्सिको में और ईस्टर्न यूरोप में, पूर्वी यूरोप में, ठीक है। और तैयार उत्पाद को विश्व भर में बेचा जाता है। क्लियर है बात? औद्योगिक उपकरण बनाने हैं, इंडस्ट्रीज में काम आने वाली, मान लो कोई मशीन बनानी है, ठीक है, कपड़ा बनाने की कोई मशीन बनानी है, उसका डिजाइन किया अमेरिका के रिसर्च सेंटर में, उसके पुर्जों को बनाया चीन में, और पुर्जों को असेंबल कहाँ किया, उस मशीन को पूरा जोड़ जोड़ के तैयार कहाँ किया, मैक्सिको और पूर्वी यूरोप में तैयार किया, ठीक है। और फिर जब प्रोडक्ट बन के तैयार हो गया, दुनिया भर के देशों में उसको बेचा। इस बीच कंपनी ग्राहक कंपनी की ग्राहक सेवा का भारत स्थित कॉल सेंटरों के माध्यम से संचाल संचालन किया जाता है। भारत के जो ग्राहक सेवा के कॉल सेंटर हैं उनमें क्या काम किया जाएगा, उस प्रोडक्ट की एक तरीके से कही जाए तो एडवर्टीजमेंट करी जाएगी कॉल सेंटर के माध्यम से। क्लियर? और भारत में बेंगलुरु में एक कॉल सेंटर है मान लो, ठीक है, ये देखो भारत के बेंगलुरु शहर बेंगलुरु बेंगलुरु शहर में स्थित क्या है, एक कॉल सेंटर है जो पर्याप्त दूर संचार सुविधाओं और इंटरनेट से सुसज्जित है। कॉल सेंटर में क्या होना चाहिए, दूर संचार सेवाएं होनी चाहिए, कॉल आसानी से हो जाए और इंटरनेट की सुविधा होनी चाहिए, दो चीजें ही चाहिए। और यह क्या करता है, ये भारत में स्थित कॉल सेंटर विदेशी ग्राहकों को, ठीक है, फॉरेन के कस्टमर्स को सूचना और मदद उपलब्ध करवाता है। तो इस बहुराष्ट्रीय कंपनी का काम कितने देशों की मदद से चल रहा है? अमेरिका, चीन, मैक्सिको, पूर्व यूरोप के देश और भारत, पांच देशों की सहायता से इसका काम चल रहा है। क्लियर है बात? कंसेप्ट क्लियर हुआ कि अन्तरदेशीय उत्पादन कैसे हो रहा है, एक कंट्री के बाहर एक चीज को बनाने का प्रोडक्शन कैसे हो रहा है। क्लियर है? चलिए अब देखो, ये जो हमने एग्जाम्पल लिया उसकी थोड़ी और चर्चा करते हैं। इस उदाहरण में बहुराष्ट्रीय कंपनी केवल वैश्विक स्तर पर ही अपना उत्पाद नहीं बेच रही, ठीक है, बल्कि अधिक महत्वपूर्ण यह है कि वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन विश्व स्तर पर कर रही है। हम बात क्या करते हैं कि अरे वहां अमेरिका की चीज भारत में भी बिक रही है, लंदन की चीज भारत में भी बिक रही है, भारत की चीज चीन में भी बिक रही है, चीन के खिलौने, चीन के पटाखे, चीन की लाइट्स भारत में भी बिक रही हैं। तो हम क्या बोलते हैं कि भाई दुनिया भर में सामान बिक रहा है। यहाँ सिर्फ बिकने की बात नहीं है, यहाँ सिर्फ व्यापार की बात नहीं है, बल्कि उत्पादन की भी बात है कि एक ही चीज का उत्पादन वर्ल्ड लेवल पर हो रहा है। एग्जाम्पल में देखा हमने, क्या देखा कि अमेरिका के रिसर्च सेंटर में उसका डिजाइन तैयार किया गया मशीन का, चीन में उसके पार्ट्स बनाए गए, मैक्सिको और पूर्वी यूरोप में उसको असेंबल किया गया और भारत के कॉल सेंटर के द्वारा उन्हें विदेशी ग्राहकों तक उनकी जानकारी पहुंचाई गई, उनकी मदद करी गई। ऑलराइट, तो परिणामतः उत्पादन प्रक्रिया क्रमशः जटिल ढंग से संगठित हुई है। अलग-अलग देशों में चीज बनी है तो यह कठिन प्रक्रिया, जटिल का मतलब होता है कठिन, आसानी से काम नहीं हुआ है। उत्पादन प्रक्रिया छोटे-छोटे भागों में विभाजित है, ये बात हमने देखी। कहीं कुछ हो रहा है, किसी देश में कुछ हो रहा है, कहीं किसी देश में कुछ हो रहा है, ठीक है, और विश्व भर में फैली हुई है, दुनिया के सभी देशों में वो उत्पादन प्रक्रिया फैली हुई है। तो ऊपर दिए गए उदाहरण में चीन एक सस्ता विनिर्माण केंद्र होने के कारण, ठीक है, केंद्र होने का लाभ प्रदान करता है, क्योंकि चीन में चीजें सस्ती बन जाती हैं। अपन बोलते हैं ये चाइना मेड माल है, तो चीन में मशीन के पुर्जे तैयार करे गए क्योंकि वहां सस्ती कीमत पर पुर्जे तैयार करे जाते हैं, ठीक है। तो अ, अमेरिका के अनुसंधान केंद्र में, यानी कि अमेरिका के रिसर्च सेंटर में उसका डिजाइन तैयार किया गया और पुर्जे कहाँ बनाए गए? चीन में। क्यों बनाए गए? क्योंकि वहां सस्ती कीमत पर बन सकता है। तो मल्टीनेशनल कंपनी का उद्देश्य क्या होता है कि जहां सस्ती कीमतों पर चीजें बन जाएं, मिल जाएं, सस्ता श्रम आसानी से उपलब्ध हो जाए, संसाधन हमें आसानी से उपलब्ध हो जाए, वहीं पर हम अपना प्रोडक्शन का काम करेंगे। ऑलराइट, ठीक है। अब मैक्सिको और पूर्वी यूरोप की भी बात हुई थी, तो मैक्सिको और पूर्वी यूरोप अमेरिका और यूरोप के बाजारों से अपनी निकटता के कारण लाभप्रद है। मैक्सिको, मैक्सिको और पूर्वी यूरोप क्या है? अमेरिका और यूरोप के बाजारों से अपनी निकटता के कारण लाभप्रद, इनका बाजार आसपास है। और भारत की बात करें तो भारत में कुशल इंजीनियर उपलब्ध है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर बहुत हैं भारत में। बैंगलोर जो है सॉफ्टवेयर के नाम से ही जानी जाती है, सिलिकॉन वैली के नाम से जानी जाती है, जो उत्पादन के तकनीकी पक्षों को समझ सकते हैं। क्लियर। और यहाँ अंग्रेजी बोलने वाले शिक्षित युवक भी हैं। और अंग्रेजी कौन सी लैंग्वेज है? इंग्लिश जो है इंटरनेशनल लैंग्वेज है, अंतर्राष्ट्रीय भाषा है। तो यहाँ के युवक अंग्रेजी के माध्यम से और अपने इंजीनियरिंग ज्ञान के माध्यम से, इंजीनियरिंग के नॉलेज के माध्यम से दुनिया भर में अपनी वो सेवा देते हैं। तो जो ग्राहक देखभाल सेवाएं उपलब्ध करा सकते हैं। अंग्रेजी इंटरनेशनल लैंग्वेज है जिसको दुनिया भर के सभी व्यक्ति समझते हैं। तो भारत के युवाओं के पास वो क्वालिटी है तो वो उससे दुनिया भर में कनेक्ट होते हैं। क्लियर। तो ये सभी चीजें बहुराष्ट्रीय कंपनी की लागत का लगभग 50 से 60% बचत कर सकती हैं। जी हाँ, अगर वो कंपनी सिर्फ एक ही जगह रह के काम करती, मान लो कि वो अमेरिका में ही रह के काम करती, वो भारत, चीन, पूर्वी यूरोप, मैक्सिको की मदद नहीं लेती, तो उसको जो है 50 से 60 परसेंट का घाटा हो जाता है एक तरीके से। अब उसने दूसरे देशों की मदद ली, दूसरे देशों को भी काम मिला, तो 50 से 60 प्रतिशत तक उस मल्टीनेशनल कंपनी ने अपनी सेविंग कर ली, बचत कर ली उस एक मशीन को बनाने में। ऑलराइट, अतः वास्तव में सीमाओं के पार बहुराष्ट्रीय उत्पादन प्रक्रिया के प्रसार से असीमित लाभ हो सकता है। यानी कि जब हम बॉर्डर के बाहर अपना काम करवाते हैं, जहां सस्ता श्रम, सस्ते संसाधन और सारे संसाधन उपलब्ध हों, तो हम प्रॉफिट ज्यादा कमा सकते हैं। ऑलराइट, और विश्व स्तर पर अपनी पहचान भी बना सकते हैं। क्लियर है? आजकल कई सारे ऐसे ब्रांड हैं, आप कार के ब्रांड ले लो, आप बाइक के ब्रांड ले लो, आप कपड़ों के ब्रांड ले लो, कई सारे ऐसे ब्रांड हैं जो हर एक व्यक्ति को पता होते हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि वो मल्टीनेशनल ब्रांड है, बहुराष्ट्रीय कंपनी के ब्रांड हैं, क्योंकि उन्होंने दुनिया भर में जा जाके काम किया, अपने ऑफिस लगाए, अपने फैक्ट्री लगाई। क्लियर है? हर जगह के लोगों को रोजगार दिया, वहां के लोगों की मदद ली, वहां के संसाधन का उपयोग किया, इसलिए उनको जानते हैं लोग। क्लियर? चलिए, तो इस तरीके से हमने जाना अन्तरदेशीय उत्पादन को, इंटरनेशनल प्रोडक्शन को जाना कि कैसे कई सारी कंट्रीज की मदद से कोई एक प्रोडक्ट तैयार होता है और सस्ती कीमतों पर तैयार होता है, जिससे 50 से 60 प्रतिशत की भी बचत करी जा सकती है। तो बहुराष्ट्रीय कंपनियां काम कैसे करती हैं ये बात आपको समझ में आई, और इंटरनेशनल लेवल पर प्रोडक्शन कैसे होता है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उत्पादन का काम कैसे होता है, ये बात समझ में आई। जल्दी से कमेंट करके बताइए, उसके बाद चलते हैं हम आगे। ऑलराइट, अगर कोई डाउट हो कमेंट करके बताइए, आपके हर एक सवाल का जवाब कमेंट में पहुंचाया जाएगा। चलें, चलिए तो चलते हैं और मिलते हैं इसके अगले टॉपिक में। जल्दी से नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही Next Video अपलोड होता है आपको उसका तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए और आप हमारे सेशन को तुरंत ज्वाइन कर पाएं। तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन को ज्वाइन करना चाहते हैं, सारी चीज़ें उपलब्ध हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं, सारी चीज़ें प्राप्त कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेस हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल हैं। CBSE board, Delhi board, bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफ़ी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.